आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन में कहा गया given below table shows total three types of item A B C sold by store on five days of a week. Table also shows total type A item sold by store and percentage of item B and C. अब देखो बी और सी का नंबर ना देके उसने क्या शो कर दिया percentage. Read the data carefully and answer the following question. Question क्या है देखो हमारा, if total item B sold by store on Sunday. अब देखो Sunday इसमें नहीं है तो वो कितना कह रहा है देखो, is 25% more than that sold on Thursday. अब देखो टोटल आइटम बी को, बी जो है वो थर्सडे को जितने सोल्ड हुए थे उससे 25% ज्यादा Sunday को सोल्ड हुए हैं। And total item C sold on Sunday is 300% more than that sold on Friday. अब देखो Friday की बात करें सी आइटम की तो 10% है, तो इसका जो नंबर है उससे 300% ज्यादा वो Sunday को सोल्ड हुए हैं, सोल्ड हुए हैं। तो हमसे पूछ रहा है then find total number of item B and item C sold by store on Sunday. अब बी और सी का टोटल नंबर फाइंड आउट करना हमें Sunday को जितना सेल हुआ है। तो सबसे पहले हमारे पास 56% की वैल्यू होनी चाहिए और 10% की वैल्यू होनी चाहिए। उसके बाद हम जो ये वैल्यू आएगी उसमें 25% उससे ज़्यादा कैलकुलेट कर लेंगे, वो आइटम बी हो जाएगा, और 10% जो वैल्यू आएगी उससे 300% ज़्यादा कैलकुलेट कर लेंगे, वो आइटम सी हो जाएगा। दोनों को हम ऐड कर देंगे, वो हमारा क्या होगा आंसर। तो देखो सबसे पहले number of item sold on Thursday find out करेंगे हम, item B sold on Thursday. अब देखो थर्सडे की बात करें हम, देखो 56% ये है और 20% सी है, तो कितना हो गया 76% हो गया टोटल 76%। तो ए के लिए कितना बचा 24%। जब 24% की वैल्यू 360 है तो हम 56% की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। तो number of, number of B item sold on Thursday की बात कर ले हम तो कितना होगा देखो जब 24% इज इक्वल टू 360 है तो 1% की वैल्यू क्या होगी 360 डिवाइड बाय 24। और फाइंड आउट कितने की करनी है हमें 56% की, तो 56% will be equal to 360 divide by 24 multiply by 56। अब देखो 8 से ये 7 टाइम्स, ये 3 टाइम्स 8 से, तो अब देखो 3 से ये 120 टाइम्स चला जाएगा, तो हमारे पास कितना आ गया 840। अब थर्सडे को 840 है तो Sunday को कितना होगा, तो number of B item sold on Sunday की अगर हम बात करें तो Sunday को 25% ज़्यादा है थर्सडे से। थर्सडे को 840 है तो Sunday को कितना होगा 25% ज़्यादा, मतलब 125 डिवाइड बाय 100 फाइव टाइम्स, ये फोर टाइम्स ट्वेंटी फाइव से फोर से काट देंगे, देखो दो सौ दस टाइम। तो ये हमारे पास कितना आ गया, एक जीरो पाँच जीरो, मतलब एक हजार पचास आ गया आइटम बी तो Sunday को। ऐसे ही हम आइटम सी भी फाइंड आउट कर लेंगे Sunday को। अब बात करें, देखो हम सी की टेन परसेंट की वैल्यू फाइंड आउट करनी है हमें, ट्वेंटी टू परसेंट और टेन परसेंट कितना होता है, थर्टी टू परसेंट होता है। तो हंड्रेड में से थर्टी टू परसेंट गया तो कितना बचेगा, sixty eight percent. Sixty eight percent की वैल्यू किसके बराबर होगी, तीन सौ चालीस। तो number of C item sold on, number of C item sold on Friday, Friday की अगर हम बात कर ले, देखो हमारे पास क्या है, sixty eight percent is equal to तीन सौ चालीस, तो एक परसेंट किसके बराबर होगा, तीन सौ चालीस डिवाइड बाय सिक्सटी एट। अब देखो सिक्सटी एट से फाइव टाइम्स चला जाएगा तो एक परसेंट की वैल्यू तो फाइव के बराबर आ गई। तो हमें फाइंड आउट कितने की करनी है, टेन परसेंट की value. Ten percent will be equal to ten percent, एक की से मल्टीप्लाई कर देंगे, five multiply by ten is equal to fifty. तो number of item C sold on Friday कितना आ गया हमारे पास, फिफ्टी। अब हम अगर हम बात करें Sunday की, तो number of C item sold on Sunday will be equal to, देखो तीन सौ परसेंट ज्यादा बताया गया है सी आइटम, तो सौ प्लस तीन सौ कितना हो जाएगा, चार सौ, चार सौ डिवाइड बाय हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो काट दी, दो सौ आ गया हमारे पास। तो item C sold on Sunday कितना आ गया, दो सौ आ गया हमारे पास, और बी कितना आया था, एक हजार पचास। तो टोटल नंबर क्या आ गया बी प्लस सी का, हमसे बी प्लस सी का पूछा है तो कितना करेंगे, एक जीरो पाँच जीरो मतलब एक हजार पचास प्लस दो सौ, तो टोटल कितना आ गया, बारह सौ पचास। यही क्या होगा हमारा आंसर।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।